नमस्कार, BYJU'S Govt. Exams Prep में आपका स्वागत है। आज की तारीख है 27 फरवरी 2021 और आज हम चर्चा करने जा रहे हैं द हिंदू अखबार में आए हुए कुछ प्रमुख आलेखों और एडिटोरियल्स पर, जिसके तहत हम प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा दोनों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण अभ्यास प्रश्नों की भी चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले किन किन टॉपिक्स की आज हम चर्चा करने जा रहे हैं इसको देख लेते हैं। आज मुख्य परीक्षा सम्पादकीय और आलेखों के तहत हम भारत में विज्ञान को दिशा प्रदान करने से संबंधित एक महत्वपूर्ण आलेख को देखेंगे। साथ ही साथ जो बाइडेन और भारत-अमेरिका संबंधों के दृष्टिकोण को भी एक अन्य एडिटोरियल के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। उसके बाद हम एक और एडिटोरियल की चर्चा करेंगे जिसका संबंध ओपन माइंड्स खुला दिमाग एडिटोरियल से है और इसके माध्यम से हाल ही में भारत सरकार द्वारा एक सर्कुलर प्रस्तुत किया गया था, इसके संदर्भ में हम चर्चा करेंगे जिसका संबंध ऑनलाइन कॉन्फ्रेंसेस और वेबिनार से था। एक अन्य एडिटोरियल के तहत हम औपनिवेशिक अवशेष के रूप में 124 ए की चर्चा करेंगे और इसके तहत मुख्य रूप से हम बात करेंगे दिशा रवि केस के बारे में और इसके संदर्भ में दिल्ली के न्यायालय द्वारा जो निर्णय आया है उसको हम समझने का प्रयास करेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे नवीन आंकड़ों के बारे में, जिसमें क्वार्टर थ्री के जो नवीन आंकड़े आए हैं उसके माध्यम से भारत अब मंदी से बाहर निकल चुका है और तीसरी तिमाही में भारत के सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी में 0.4% की वृद्धि देखी गई है। उसके बाद हम फिर चर्चा करेंगे भारत-श्रीलंका संबंध की, जिसमें श्रीलंका के विदेश मंत्रालय के सचिव का एक बेहद महत्वपूर्ण वक्तव्य आया है, जिसके परिप्रेक्ष्य में भारत-श्रीलंका संबंध को हम समझेंगे। उसके बाद हम प्रारंभिक परीक्षा संबंधित अभ्यास प्रश्नों की चर्चा करेंगे और मुख्य परीक्षा संबंधित कुछ अभ्यास प्रश्न भी देखेंगे। आज के जो प्रारंभिक परीक्षा संबंधित अभ्यास प्रश्न हैं उसमें एक महत्वपूर्ण परिवर्तन के तहत हम उसके उत्तर को आपके साथ साझा नहीं करेंगे। आपको खुद से उसको खोज के उसके उत्तर को बताना है और यह उत्तर आप अपने कमेंट बॉक्स के माध्यम से बता सकते हैं। साथ ही साथ मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्नों की उत्तर संरचना को भी हम अपनी तरफ से देंगे, जिसके माध्यम से आप उन्हें बेहतर ढंग से संरचित कर सकते हैं और लिखने का अभ्यास कर सकते हैं। आज की हमारी पहली खबर पेज नंबर 6 से ली गई है और इसका संबंध जीएस पेपर 3 में विज्ञान और प्रौद्योगिकी से है। मुख्य रूप से यह संबंधित है 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस को मनाए जाने से, और हर साल 28 फरवरी को जो यह राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है वह भारत देश में विज्ञान, प्रौद्योगिकी, नवाचार की प्रगति को मापने के एक महत्वपूर्ण दिवस के रूप में देखा जा सकता है। स्वतंत्रता के बाद से ही भारत द्वारा विज्ञान, प्रौद्योगिकी और रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए अनेक नीतियाँ और संस्थान बनाए गए हैं। हालाँकि इसके संदर्भ में समय के साथ हम बहुत सारी अच्छी बातें भी सुनते हैं, अच्छी से थोड़ी कम अच्छी बातें भी सुनते हैं और साथ ही साथ इसके संदर्भ में कुछ सीमाएँ भी विद्यमान हैं जिसके निवारण की हमें आवश्यकता है। अगर हम इसके संदर्भ में अच्छी खबर के बारे में बात करें तो इसमें अमेरिका के राष्ट्रीय विज्ञान फाउंडेशन की दिसंबर 2019 की रिपोर्ट काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके अनुसार भारत द्वारा 2018 में विभिन्न विज्ञान और इंजीनियरिंग से संबंधित जो जर्नल्स और कॉन्फ्रेंस पेपर में अपने आलेख प्रकाशित किए गए, वह पूरी दुनिया में भारत को तीसरे स्थान पर ले आता है, जिसके तहत भारत द्वारा 2018 में एक लाख पैंतीस हजार सात सौ अट्ठासी कॉन्फ्रेंस पेपर्स और रिसर्च पेपर आदि प्रकाशित किए गए थे। भारत द्वारा इसके संदर्भ में सकारात्मक रूप से 2008 के बाद से ही दस दशमलव सात तीन की औसत वार्षिक वृद्धि हासिल की गई है, जो चीन के सात दशमलव आठ एक प्रतिशत से काफी अधिक है। हालाँकि संख्या के आधार पर देखें तो अभी भी भारत को इसके संदर्भ में कार्य करने की आवश्यकता है, क्योंकि चीन और अमेरिका भारत की तुलना में कम से कम तीन गुना और दो गुना अधिक रिसर्च आलेख प्रकाशित करते हैं। इसके संदर्भ में अगर हम एक और नॉट सो गुड यानी अच्छे से कम अच्छी खबर के बारे में विचार करें तो अधिक मात्रा में रिसर्च आलेख प्रस्तुत करने का मतलब ये नहीं है कि वह गुणवत्तापूर्ण भी हो। रिपोर्ट के अनुसार 2016 से दुनिया भर में सबसे ज़्यादा उल्लिखित किए जाने वाले टॉप एक प्रतिशत प्रकाशनों में भारत का स्कोर महज जीरो दशमलव सात है। अमेरिका, चीन और यूरोपीय यूनियन के देशों की तुलना में ये बेहद कम है, क्योंकि इसके संदर्भ में एक अथवा इससे अधिक का स्कोर ही अच्छा माना जाता है। यानी भारत को आवश्यकता है कि वह न केवल अपने विज्ञान और रिसर्च से संबंधित आलेखों की संख्या को बढ़ाए और संख्या को बढ़ाने के साथ ही उनकी प्रभाविता और गुणवत्ता को बढ़ाए जाने के लिए भी कार्य करने की आवश्यकता है। इसी के संदर्भ में भारत अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कितने आवेदन करता है पेटेंट के संदर्भ में, यह भी भारत की विज्ञान और प्रौद्योगिकी के संदर्भ में विकास को देखे जाने के संदर्भ में काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। इसमें विश्व बौद्धिक संपदा अधिकार, जिसे वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन भी कहा जाता है, उसकी रिपोर्ट के अनुसार 2019 में भारत के द्वारा केवल दो हज़ार तिरपन पेटेंट एप्लीकेशन ही फ़ाइल किए गए, जो कि चीन द्वारा फ़ाइल किए गए अंठावन हज़ार नौ सौ नब्बे और अमेरिका द्वारा फ़ाइल किए गए संतावन हज़ार आठ सौ चालीस पेटेंट एप्लीकेशन की तुलना में काफ़ी कम है। यानी हमने प्रगति अवश्य की है, लेकिन अभी भी हमें काफ़ी लंबी दूरी तय करने की आवश्यकता है। अब हम देख लेते हैं कि इसके संदर्भ में भारत द्वारा विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार को बढ़ावा देने के किन नीतिगत प्रयासों को किया गया है। भारत सरकार द्वारा 2016 में राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा अधिकार नीति को जारी किया गया और इसके माध्यम से देश में एक प्रगतिशील और संतुलित बौद्धिक संपदा अधिकारों की व्यवस्था को स्थापित करना लक्षित रखा। इसके तहत मानव पूंजी विकास पर भी बल दिया गया है और न केवल नवाचार की मात्रा हमें बढ़ानी है, साथ ही साथ इसको हम वाणिज्यीकृत भी कर सकें, इस पर भी बल दिए जाने की आवश्यकता है। हमें इसके संदर्भ में मुख्य रूप से चीन से सीख लेने की जरूरत है। चीन द्वारा 1999 में केवल 276 पेटेंट किए गए थे और 2019 तक आते आते यानी 20 सालों में उसने इतनी प्रगति की है कि वह वर्तमान में अमेरिका से भी अधिक अंतर्राष्ट्रीय पेटेंट हासिल करता है, जो भारत के लिए एक सीखने का स्रोत होना चाहिए। अब हम बात करें स्वतंत्रता के पश्चात भारत द्वारा प्रस्तुत की गई विज्ञान नीतियों के बारे में, तो भारत ने स्वतंत्रता के पश्चात कुल मिलाकर पाँच विज्ञान नीतियाँ प्रस्तुत की हैं, जिसमें जनवरी 2020 में पांचवी विज्ञान नीति के एक ड्राफ्ट को प्रस्तुत किया गया है। यदि हम एक एक करके इनको देखें तो उन्नीस में भारत द्वारा पहली विज्ञान नीति स्वीकार की गई, जिसका नाम था विज्ञान नीति संकल्प। मुख्य रूप से भारत में वैज्ञानिक उद्यमिता को विकसित करने के उद्देश्य से, वैज्ञानिक सोच को महत्वपूर्ण आधार दिए जाने के दृष्टिकोण से इसकी काफी महत्ता थी और इसके माध्यम से मुख्य रूप से भारत द्वारा अनेक रिसर्च संस्थानों और राष्ट्रीय लैबों की स्थापना पर बल दिया गया। 1980 तक भारत द्वारा बेहद एडवांस वैज्ञानिक अवसंरचना का विकास किया गया और पर्याप्त मात्रा में वैज्ञानिकों की भी इनमें नियुक्ति की गई। उन्नीस सौ तिरासी में हम एक दूसरी विज्ञान नीति के साथ सामने आते हैं, जिसमें भारत ने तकनीकी क्षेत्र में आत्मनिर्भरता के लक्ष्य को प्राप्त करने की बात कही। साथ ही साथ तकनीक का लाभ समाज के सभी वर्गों तक पहुँच सके, इस पर भी बल दिया गया। मुख्य रूप से भारत द्वारा इलेक्ट्रॉनिक्स और बायोटेक्नोलॉजी, जैव प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भारत को सुदृढ़ करने पर काफी बल दिया गया इस नीति के माध्यम से। 2003 में हम विज्ञान प्रौद्योगिकी की नवीन नीति को सामने लाते हैं। उन्नीस में भारत द्वारा अपनाए गए आर्थिक उदारीकरण के पश्चात यह पहली नीति थी। इसके माध्यम से भारत ने सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी के अनुपात में विज्ञान और प्रौद्योगिकी विकास में किए जाने वाले खर्च को जीडीपी का जीरो दशमलव सात प्रतिशत तक बढ़ाने की बात की और साथ ही देश में रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए विज्ञान और इंजीनियरिंग रिसर्च बोर्ड की भी स्थापना की गई। 2013 में भारत एक नवीन वैज्ञानिक नीति के साथ सामने आया, जिसमें हमने नवाचार को भी शामिल किया और इसके तहत नीति का नाम किया गया विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार नीति। भारत द्वारा इसके माध्यम से दुनिया के टॉप फाइव वैज्ञानिक देशों में शामिल होने का लक्ष्य रखा गया है और साथ ही साथ हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी देशों के साथ भागीदारी को बढ़ावा देने के लिए कार्य कर रहे हैं। इसी के तहत भारत ने यूरोपीय यूनियन के साथ मिलकर लार्ज हैड्रन कोलाइडर में भी भागीदारी को बढ़ावा दिया है। जनवरी 2020 में भारत द्वारा विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार नीति 2020 के नवीन ड्राफ्ट को प्रस्तुत किया गया, जिसे शॉर्ट में एस टी I P 2020 भी कहा जाता है। भारत इसके माध्यम से पूर्णकालिक आधार पर लगे हुए रिसर्चर्स की संख्या को बढ़ाने का लक्ष्य सामने रख रहा है। साथ ही साथ अनुसंधान और विकास क्षेत्र में जीडीपी के अनुपात में किए जाने वाले खर्च को भी हम अगले पाँच साल में दुगना कर सकें, ऐसा लक्ष्य रखा गया है। और इसके लिए हम निजी क्षेत्र की भागीदारी को भी बढ़ावा देने की बात करते हैं। भारत द्वारा अगले दशक तक दुनिया के तीन महत्वपूर्ण वैज्ञानिक सुपर पावर देशों में स्थान बनाने का लक्ष्य भी रखा गया है और इसको स्थापित करने के लिए एस टी I P 2020 एक ओपन साइंस फ्रेमवर्क की स्थापना की बात करता है, जिसके माध्यम से भारत में एक राष्ट्र एक सब्सक्रिप्शन की नीति को लागू किया जाएगा और इसके माध्यम से सभी व्यक्तियों, वैज्ञानिक संस्थाओं आदि को दुनिया भर के जो टॉप वैज्ञानिक जर्नल्स हैं वह मात्र एक ही केंद्रीय सब्सक्रिप्शन के माध्यम से उनकी पहुंच दी जाएगी। वर्तमान में देखा जाता है कि बहुत सारे जो अंतर्राष्ट्रीय जर्नल्स या रिसर्च पेपर्स या फिर उससे संबंधित मैगजीन्स होती हैं वह काफ़ी महंगी होती हैं और हर व्यक्ति संस्था की उन तक पहुंच संभव नहीं हो पाती। साथ ही साथ इनमें एक डुप्लीकेशन भी देखा जाता है, दोहराव भी देखा जाता है। तो इसके संदर्भ में खर्च को कम किया जा सके, पूरे भारत में सब लोग वैज्ञानिक रिसर्च तक समान रूप से पहुंच बना सकें, इसके दृष्टिकोण से ओपन साइंस फ्रेमवर्क एक बेहद महत्वपूर्ण पहल साबित हो सकती है और इसके माध्यम से भारत में वैज्ञानिक ज्ञान तक पहुंच को काफी बढ़ावा मिलेगा। भारत द्वारा वर्तमान में जीडीपी के अनुपात में अनुसंधान और विकास पर किया जाने वाला जो खर्च है वह मात्र जीरो दशमलव छह प्रतिशत ही है।
चीन और अमेरिका द्वारा इसके संदर्भ में दो प्रतिशत से ज़्यादा खर्च करते हैं, वहीं इसराइल तो इसमें चार प्रतिशत से अधिक खर्च करता है, यानी भारत को निश्चित रूप से खर्च को बढ़ाने की आवश्यकता है। अब इसके संदर्भ में जो आर्थिक सर्वेक्षण के माध्यम से भी स्वीकार किया गया है, वो ये तथ्य है कि भारत में रिसर्च और डेवलपमेंट के क्षेत्र में कम खर्च करने का एक महत्वपूर्ण कारक ये है कि भारत में सरकारी संस्थाओं की तुलना में जो निजी क्षेत्र है, एमएनसीज हैं, वह रिसर्च और डेवलपमेंट के क्षेत्र में अधिक खर्च नहीं करती हैं, जिसको भारत को सुधारना होगा। यही कारण है कि एस टी I P 2020 में सभी राज्यों से कहा गया है, उनसे ये अपेक्षा की गई है कि वह रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए खर्च को बढ़ाएंगे। एमएनसीज, मल्टीनेशनल कंपनी, बहुराष्ट्रीय कंपनियां भी इसमें भागीदारी को बढ़ावा देंगी और साथ ही साथ समय-समय पर राजकोषीय सहायता को दिए जाने का भी प्रावधान इसमें किया गया है। यदि हम एस टी I P 2020 के अन्य महत्वपूर्ण क्षेत्रों और फोकस एरिया की बात करें तो विज्ञान प्रौद्योगिकी क्षेत्र में कम प्रतिनिधित्व वाले समूहों की भागीदारी को बढ़ावा, महिला, एस सी एस टी आदि, स्वदेशी ज्ञान व्यवस्था को सहायता और इसे संस्थागत आधार दिया जाना, जैसे कि ग्रामीण क्षेत्रों में विद्यमान जो ज्ञान होता है, जनजातीय क्षेत्र में विद्यमान जो ज्ञान होता है, जो पीढ़ियों से वैज्ञानिक ज्ञान हमारा चला आ रहा है, उसको सुरक्षित किए जाने की दिशा में प्रयास किया जाएगा। इसके संदर्भ में हम कृत्रिम बुद्धिमत्ता, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के प्रयोग को भी बढ़ावा देंगे और साथ ही साथ जो विदेशों में विद्यमान भारतीय मूल के वैज्ञानिक हैं उन तक पहुंच को भी हम बढ़ावा देने को लक्षित कर रहे हैं। इसी के लिए हम भागीदार देशों के साथ विज्ञान कूटनीति को बढ़ावा देंगे और रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए रणनीतिक तकनीकी विकास फंड की स्थापना भी प्रस्तावित की गई है। और इन सभी उपायों द्वारा ये आशा की जा रही है कि भारत में विज्ञान और प्रौद्योगिकी को बढ़ावा दिया जा सके। हाल के समय में भारत द्वारा अनेक देशों को कोरोना वैक्सीन दी गई है और इस पृष्ठभूमि में भी हम विज्ञान कूटनीति को बढ़ावा देने की आशा कर सकते हैं। हालांकि यह पूरी नीति सफल हो सके इसके लिए यह आवश्यक है कि हम विज्ञान और प्रौद्योगिकी नीतिगत विकास में एक विकेंद्रीकरण की प्रवृत्ति को भी बढ़ावा दें। हम ग्रामीण स्तर तक, तृणमूल आधार तक समावेशी वैज्ञानिक विकास को आगे बढ़ा सकें, तभी हम भारत को एक वैज्ञानिक राष्ट्र बना पाने में सफल हो पाएंगे और इसके लिए नीतिगत प्रयासों के साथ सबको साथ मिलकर कार्य करने की आवश्यकता है। अब हम चर्चा कर लेते हैं पेज नंबर छः में दिए गए दूसरे आर्टिकल की, जिसका संबंध जीएस पेपर टू में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों आईआर से है। मुख्य रूप से संबंधित है भारत में पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के आगमन को लगभग एक वर्ष पूर्ण होने से। लगभग एक साल पहले ही अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप भारत आए थे और इसके माध्यम से भारत अमेरिका संबंधों को काफी बल दिया गया था।
हालाँकि इस एक साल में काफ़ी कुछ बदल गया है। एक ओर तो अमेरिका में नवीन राष्ट्रपति आ गए हैं जो बाइडेन, और दूसरा कोरोना वायरस के खतरे के चलते दोनों ही देशों की अर्थव्यवस्थाएँ नकारात्मक रूप से प्रभावित हुई हैं। इसके साथ ही हमें नवीन अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन द्वारा भी डोनाल्ड ट्रंप की नीतियों को बदले जाने के संदर्भ में अनेक कार्य किए गए हैं, जैसे कि अमेरिका के द्वारा पेरिस जलवायु समझौते, विश्व स्वास्थ्य संगठन और यूएनएचआरसी यानी संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार काउंसिल में दोबारा वापसी की गई है। अनेक मुस्लिम देशों पर डोनाल्ड ट्रंप के काल में जो ट्रैवल बैन लगाए गए थे उनको हटाया गया है। अप्रवासन, इमिग्रेशन संबंधी नीतियों में सुधार के माध्यम से वीजा नीतियों को सरल बनाने का प्रयास किया गया है और इसी के परिप्रेक्ष्य में हम नवीन अमेरिकी राष्ट्रपति के काल में भारत और अमेरिका के बीच बेहतर संबंधों की बहुत सारी संभावनाओं को भी देख सकते हैं। मुख्य रूप से भारत और अमेरिका दोनों ही देश इंडो पैसिफिक क्षेत्र में सहयोग को बढ़ावा देने के लिए निरंतरता के आधार पर कार्य कर रहे हैं। इसके तहत हमने क्वाड को बढ़ावा दिया है, जिसके तहत भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान द्वारा हाल ही में वर्चुअल आधार पर मंत्री स्तरीय सम्मेलन भी आयोजित किया गया था। भारत और अमेरिका दोनों जलवायु परिवर्तन के मुद्दे पर भी साथ मिलकर कार्य कर रहे हैं और इसके तहत नवीकरणीय ऊर्जा और जीरो कार्बन उत्सर्जन, शून्य उत्सर्जन पर कार्य किए जाने की भी आशा की जा रही है। कोरोना वायरस से निपटने के संदर्भ में भी दोनों देशों के बीच सहयोग अपेक्षित है। मुख्य रूप से कोविड 19 की टेस्टिंग, वैक्सीन और महत्वपूर्ण दवाइयों की आपूर्ति के संदर्भ में इसको समझा जा सकता है। अमेरिकी राष्ट्रपति द्वारा वीजा नीतियों पर जिस प्रकार से लगाए गए प्रतिबंधों को कम किया गया, उससे भी अमेरिका में बसे हुए भारतीय प्रवासी वर्ग को लाभ मिलेगा, जिससे भारत अमेरिका संबंध और भी बेहतर होंगे। यह तो रहे सहयोग के क्षेत्र। हालाँकि सहयोग के बावजूद बहुत सारी ऐसी चुनौती के बिंदु भी हैं जिसको समझे जाने की आवश्यकता है। मुख्य रूप से चीन से किस प्रकार का व्यवहार किया जाए, इसको लेकर दोनों देशों के मध्य नीतियों में परिवर्तन संभावित है। 2020 काल एक ऐसा काल रहा था जिसमें भारत का चीन से सीमा विवाद देखा गया, अमेरिका से भी चीन का डोनाल्ड ट्रंप के काल में तनाव देखा गया। 2021 की शुरुआत के बाद भारत द्वारा चीन से सीमा पर तनाव को कम करने की दिशा में सार्थक प्रयास किए गए हैं। पेंगोंग से झील क्षेत्र में मुख्य रूप से डिसएंगेजमेंट को बढ़ावा दिए जाने के दृष्टिकोण से काफी सार्थक पहल की गई है और लगातार इसके संदर्भ में बातचीत भी जारी है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन द्वारा भी चीन से अपने संबंधों को डोनाल्ड ट्रंप की तुलना में ज्यादा संतुलित आधार पर विकसित करने की नीति अपनाई जा रही है और इसके संदर्भ में यह आशा की जाती है कि भारत और अमेरिका दोनों ही देश हो सकता है कि चीन से निपटे जाने के संदर्भ में अधिक आक्रामक नीतियाँ ना अपनाएँ। हाल के समय में अमेरिका द्वारा भारत के समान ही आत्मनिर्भरता पर बल दिया जा रहा है। इससे यह आशंका ज़ाहिर की जा रही है कि भारतीय दवा कंपनियों द्वारा जो अमेरिका में दवाओं की आपूर्ति की जाती है, वह कहीं नकारात्मक रूप से प्रभावित ना हो। मुख्य रूप से मानवाधिकार एक ऐसा मुद्दा है जिसमें अमेरिका और भारत के मध्य तनाव संभावित हो सकते हैं। जैसे कि आपको बताया गया कि संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद यूएनएचआरसी की जनेवा में बैठक जारी है और इसमें श्रीलंका के विरुद्ध तमिल मानवाधिकार उल्लंघन के प्रस्ताव को बातचीत की जा रही है और यदि यह प्रस्ताव पारित हो जाता है तो इसका भारत अमेरिका संबंधों पर काफ़ी प्रभाव पड़ सकता है। मुख्य रूप से जो बाइडेन के काल में अमेरिका द्वारा समय-समय पर जम्मू कश्मीर, पूर्वोत्तर और विभिन्न एनजीओ के विरुद्ध की गई कार्रवाई के मामलों को उठाया जा सकना भी संभावित है, जो कि संबंधों को और तनावपूर्ण कर सकता है। म्यांमार में तख्ता पलट को लेकर भी दोनों में विचार पृथकता है। अमेरिका इसके संदर्भ में म्यांमार में लोकतंत्र की वापसी को और अधिक आक्रामक रूप में ले रहा है और भारत इसके संदर्भ में काफी सावधानी से कार्य कर रहा है और पूरी घटना पर नजर रख रहा है। अमेरिका के साथ ही रूस से संबंध भी भारत और अमेरिका के मध्य तनाव का एक और संभावित कारक हो सकते हैं। भारत मुख्य रूप से इसमें रूस से S four hundred missile deal पर आगे बढ़ रहा है और अगर ऐसा होता है तो अमेरिका तुर्की के समान ही भारत पर भी काटसा का कानून countering American adversary through sanctions act के तहत संभावित प्रतिबंध लगा सकता है, जिससे दोनों के बीच तनाव बढ़ सकते हैं। इसके अलावा व्यापारिक संबंधों और बौद्धिक संपदा अधिकारों के क्षेत्र में भी समय-समय पर दोनों के बीच तनाव देखे जाते हैं, जिसको निवारित किए जाने के लिए कार्य करने की आवश्यकता है। यदि हम बात करें अफगानिस्तान और पाकिस्तान की, तो इनसे संबंधों को लेकर भी भारत और अमेरिका पृथक मत रखते हैं। अमेरिका वर्तमान में ये प्रयास कर रहा है कि वह अफगानिस्तान से अपनी सेनाओं की वापसी को सुनिश्चित कर सके और इसके लिए वह अब तालिबान से भी समझौता वार्ताएँ कर रहा है। हालाँकि भारत इसके संदर्भ में तालिबान के पक्ष में नहीं है, जिससे दोनों के बीच मत भिन्नता देखी जा सकती है। साथ ही साथ अफगानिस्तान में पाकिस्तान की भूमिका क्या हो, इसके संदर्भ में भी दोनों के विचार अलग-अलग हैं। अफगानिस्तान में शांति को बनाए रखने के संदर्भ में अमेरिका द्वारा पाकिस्तान पर ज़्यादा निर्भरता दिखाई गई है, जिससे भारत इस बात को लेकर आशंकित है कि कहीं इससे अफगानिस्तान में पाकिस्तान का प्रभुत्व बढ़ ना जाए और इससे भारत के हितों को नकारात्मकता हो सकती है। इस प्रकार यदि हम देखें तो भारत और अमेरिका दोनों के ही बीच सकारात्मक और नकारात्मक दोनों प्रकार के तथ्य विद्यमान हैं। मुख्य रूप से दोनों ही देश तनाव के मुद्दे पर कार्य करें, तभी हम लोकतांत्रिक और एक बहुपक्षीय विश्व के निर्माण के लिए कार्य कर सकेंगे और इसी के परिप्रेक्ष्य में भारत और अमेरिका के संबंध भी बेहतर हो सकें। अब हम बात कर लेते हैं अगले आर्टिकल की, जो दिया गया है पेज नंबर छह पर और इसका संबंध जीएस पेपर टू में पॉलिटी से है। केंद्र सरकार द्वारा अभी हाल में ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किए जाने वाले विभिन्न वेबिनारों के संदर्भ में एक सर्कुलर जारी किया गया था, जिसे अब केंद्र सरकार ने वापस ले लिया है। यदि हम इस सर्कुलर की बात करें तो शिक्षा मंत्रालय द्वारा ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस किए जाने के संदर्भ में एक सर्कुलर जारी किया गया था और इसके माध्यम से सरकार द्वारा फंड की जाने वाली संस्थाओं द्वारा किसी भी अंतर्राष्ट्रीय वेबिनार को किए जाने के संदर्भ में अनेक नियमों का पालन करने की बात कही गई थी। जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस करने से पूर्व आधिकारिक रूप से स्वीकृति लेना, कॉन्फ्रेंस के टॉपिक का संबंध किसी भी प्रकार से राष्ट्र की सुरक्षा, सीमा मामले, पूर्वोत्तर, जम्मू कश्मीर, लद्दाख और किसी भी प्रकार के आंतरिक मामले से संबंधित नहीं होना चाहिए। आयोजनकर्ता ऐसे तकनीकी उपकरण और चैनल्स के प्रयोग को बल ना दें जो किसी शत्रु देश के स्वामित्व या नियंत्रण में हो। हालाँकि इस प्रकार की जो व्यापक और अस्पष्ट सर्कुलर की विविध जो प्रावधान थे, उनकी काफी आलोचना की जा रही थी और इंडियन एकेडमी ऑफ साइंसेज भारतीय वैज्ञानिकों द्वारा भी इसकी आलोचना की गई और यह आशंका जाहिर की गई कि इस प्रकार के सरकारी नियंत्रण से भारत में विज्ञान प्रौद्योगिकी पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। यही कारण है कि अब इसे वापस ले लिया गया है। कोरोना वायरस का काल एक ऐसा काल रहा जिसमें सारे के सारे काम, अधिकांश काम हम देख रहे हैं वर्क टू होम, ज़्यादातर काम हम देख रहे हैं वर्चुअल आधार पर और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किए जाने वाले सम्मेलन भी इसमें देखे जा सकते हैं। मुख्य रूप से वर्चुअल आधार पर किए जाने वाले अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों के कई लाभ भी देखने को मिल रहे हैं। न केवल इससे क्षेत्रीय भागीदारी में वृद्धि होती है, अपितु जो फेस टू फेस होने वाले सेमिनार होते हैं उनकी तुलना में इसमें खर्च में भी काफ़ी कमी आती है। यही कारण है कि 2019 की तुलना में 2020 में बहुत सारे जो वैज्ञानिक सेमिनार आयोजित किए गए उनमें 80 से 300 प्रतिशत तक की बढ़ोतरी देखी गई, यानी जितने सदस्य आमंत्रित किए गए थे उससे कई गुना सदस्य उसमें शामिल हुए। मुख्य रूप से वैज्ञानिक ज्ञान को, विज्ञान की विविध शाखाओं को अलग-अलग क्षेत्रों में फैलाए जाने के दृष्टिकोण से यह कॉन्फ्रेंस काफ़ी महत्व रखते हैं। यही कारण है कि science, technology and innovation policy 2020 के प्रस्तावित विज्ञान प्रौद्योगिकी नीति में भी इस पर बल दिया गया है। हालाँकि यह जो सरकारी सर्कुलर जारी किया गया था, वह कहीं ना कहीं विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में सरकारी नियंत्रण को कम करने के बजाय बढ़ाता ही था, जिसे अब वापस ले लिया गया है और इसके माध्यम से आशा ये की जा रही है कि भविष्य में भी सरकारें विज्ञान प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में अपने नियंत्रण को कम करेंगी। इसके तहत यह भी कहा जा रहा है कि हमें मूलभूत विज्ञान के साथ सामाजिक विज्ञान के क्षेत्र में भी स्वतंत्रता पर बल दिया जाना चाहिए। मुख्य रूप से इसके तहत हमें वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर बल दिए जाने के साथ ही व्यक्तियों में वैज्ञानिक सोच को बढ़ावा दिया जा सके, इसको स्थापित किए जाने की आवश्यकता है। तभी हम भारत में रिसर्च को सकारात्मक रूप से बढ़ावा दे पाने में सक्षम हों। अब हम चर्चा कर लेते हैं पेज नंबर छः में दिए गए एक एडिटोरियल की, जिसका संबंध जीएस पेपर टू में पॉलिटी से है। यह संबंधित है दिल्ली के न्यायालय द्वारा जलवायु परिवर्तन एक्टिविस्ट दिशा रवि को जमानत दिए जाने से, और यह जमानत दी गई है दिल्ली पुलिस द्वारा लगाए गए एक आरोप से, जिसमें दिल्ली पुलिस ने उन पर राजद्रोह के तहत आरोप लगाया था। राजद्रोह मुख्य रूप से आईपीसी की धारा 124 ए को दर्शाता है और हाल के समय में 124 ए पर काफ़ी चर्चा होती रही है, जिसमें हमने कुछ दिन पहले के डीएनए में भी इस पे काफ़ी चर्चा की थी। इसकी पृष्ठभूमि के बारे में अगर हम बात करें तो Disha Ravi Friday for future नामक मुहिम की संस्थापक हैं और मुख्य रूप से यह पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में कार्यरत एक एक्टिविस्ट हैं। उन्हें दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल द्वारा 13 फरवरी को बेंगलुरु से गिरफ्तार किया गया और पुलिस ने उन पर आरोप लगाया कि Disha Ravi tool kit Google document की एडिटर हैं, जिसमें डॉक्यूमेंट को बनाने और इसे प्रसारित करने में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका है। इस सिलसिले में उन पर यह आरोप लगाया गया कि वे खालिस्तान समर्थक पोएटिक जस्टिस फाउंडेशन के साथ मिलकर भारतीय राज्य के प्रति वैमनस्य फैलाने का काम कर रही हैं और उन्होंने ही स्वीडन की एक्टिविस्ट ग्रेटा थनबर्ग के साथ मिलकर इस टूल किट को शेयर किया था। दिशा पर भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत राजद्रोह, समाज में समुदायों के बीच नफरत फैलाने और आपराधिक षड्यंत्र के मामले दर्ज किए गए। अब इसके संदर्भ में कोर्ट का जो मत आया है वह भारत में वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को सुनिश्चित किए जाने के दृष्टिकोण से काफी महत्व रखता है। इसके तहत न्यायाधीश द्वारा यह मत व्यक्त किया गया कि व्हाट्सएप ग्रुप बनाना या किसी हानि न पहुँचाने वाले टूल किट का एडिटर होना कोई जुर्म नहीं है।
वर्तमान समय में संचार को लेकर कोई भी भौगोलिक बाधा नहीं रह गई है और एक नागरिक के पास ये मौलिक अधिकार है कि वो उपलब्ध साधनों का इस्तेमाल कम्युनिकेशन भेजने और प्राप्त करने के लिए कर सकता है। साथ ही साथ दिशा रवि के पीजीएफ पोएटिक जस्टिस फाउंडेशन और खालिस्तानी समर्थक कार्यकर्ताओं से संबंध के भी कोई सबूत प्राप्त नहीं हुए हैं। इसके तहत हमें इस बात पे बल दिया जाना चाहिए कि मतभेद, असहमति, अलग विचार, असंतोष, यहाँ तक कि अस्वीकृति भी राज्य की नीतियों में निष्पक्षता लाने के एक जरूरी उपकरण है, जिसमें जागरूक और मुखर नागरिकता एक स्वस्थ और जीवंत लोकतंत्र का संकेत है और संविधान के अनुच्छेद 19 के तहत असंतोष का अधिकार भी दृढ़ता से निहित है, जो इस पूरे मामले में समझे जाने की आवश्यकता है। साथ ही साथ इसमें इस मत को भी व्यक्त किया गया कि केवल टूल किट के निर्माण में भागीदारी से ही किसी पर राजद्रोह का आरोप साबित नहीं होता। मुख्य रूप से इसमें यह देखे जाने की आवश्यकता है कि जब भी राजद्रोह का आरोप किसी पर लगाया जाता है तो क्या इसके माध्यम से उस व्यक्ति द्वारा प्रत्यक्ष रूप से हिंसा को बढ़ावा दिए जाने पर बल दिया गया, और यदि ऐसा नहीं देखा जाता है तो उस पर राजद्रोह का आरोप लगाया जाना सही नहीं है। यही कारण है कि हाल के समय में इसके संदर्भ में काफी आलोचनाएँ देखी जा रही हैं, जिसके निवारण के लिए हमें कार्य करने की आवश्यकता है। अब हम समझ लेते हैं कि ये वास्तव में टूल किट होता क्या है। मौजूदा दौर में दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में जो आंदोलन देखे जा रहे हैं, चाहे वो ब्लैक लाइव्स मैटर हो, अमेरिका का एंटी लॉकडाउन प्रोटेस्ट हो, पर्यावरण से जुड़ा हुआ क्लाइमेट स्ट्राइक कैंपेन हो या फिर कोई दूसरा आंदोलन हो, इन सभी जगह आंदोलन से जुड़े लोग कुछ एक्शन पॉइंट्स तैयार करते हैं, यानी कुछ ऐसी चीजें प्लान करते हैं जो आंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए की जा सकती हैं। और जिस दस्तावेज में इन एक्शन पॉइंट्स यानी आंदोलन को आगे बढ़ाने वाले बिंदु दर्ज किए जाते हैं उसे ही टूल किट कहते हैं। इसे आप एक गूगल डॉक के डॉक्यूमेंट के उदाहरण के रूप में देख सकते हैं, जिसमें वो बातें लिखी होती हैं कि किसी आंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए क्या-क्या किया जाना चाहिए। वर्तमान में टूल किट शब्द इस दस्तावेज के लिए सोशल मीडिया के संदर्भ में ज़्यादा इस्तेमाल होता है, लेकिन इसमें सोशल मीडिया की रणनीति के अलावा भौतिक रूप से सामूहिक प्रदर्शन करने की जानकारी भी दी जाती है। और टूल किट को अक्सर उन लोगों के बीच शेयर किया जाता है जिनकी मौजूदगी आंदोलन के प्रभाव को बढ़ाने में मददगार साबित हो सकती है।
सोशल मीडिया और मार्केटिंग के विशेषज्ञों के अनुसार इस दस्तावेज का मुख्य मकसद लोगों और आंदोलन के समर्थकों में समन्वय स्थापित करना होता है। टूल किट में आमतौर पर यह बताया जाता है कि लोग क्या लिख सकते हैं, कौन से हैशटैग इस्तेमाल कर सकते हैं, किस वक्त से किस वक्त के बीच वे ट्वीट या पोस्ट करें तो उनको ज़्यादा फायदा होगा और किन्हें ट्वीट्स या फेसबुक पोस्ट में शामिल करने से फायदा होगा। इसका एक महत्वपूर्ण असर ये देखने को मिलता है कि यदि एक ही वक्त पर लोगों के एक्शन को किया जाए तो किसी आंदोलन या अभियान की मौजूदगी दर्ज कराई जा सकती है, उसे सोशल मीडिया पर ट्रेंड कराया जा सकता है और उसके जरिए लोगों की नज़रों में ज़्यादा बेहतर ढंग से आया जा सकता है। यही कारण है कि न केवल आंदोलनकारी अपितु राजनीतिक पार्टियां, बड़ी-बड़ी कंपनियां और अनेक सामाजिक समूह भी ऐसे टूल किट इस्तेमाल करते हैं और इस प्रकार की टूल किट मात्र ही किसी पर आरोप लगाए जाने का आधार नहीं हो सकती है, बशर्ते कि वह किसी प्रकार की प्रत्यक्ष हिंसा को बढ़ावा ना दे। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर एक और पेज नंबर चौदह में दिए गए एक अन्य आलेख की, जिसका संबंध जीएस पेपर थ्री में अर्थव्यवस्था से है। मुख्य रूप से संबंधित है भारतीय अर्थव्यवस्था में क्वार्टर थ्री यानी तीसरी तिमाही के आंकड़ों के संदर्भ में, जिसमें 2020-21 की तीसरी तिमाही में यह देखा गया कि पिछले दो तिमाहियों की तुलना में सकारात्मक वृद्धि हुई है, यानी जीडीपी में 0.4 प्रतिशत की समृद्धि हुई है। अगर हम बात करें 2020-2021 के वित्तीय वर्ष की, तो ये प्रारंभ हुआ अप्रैल से और अप्रैल से लेकर अप्रैल, मई और जून की पहली तिमाही में इसमें माइनस के 24.4 प्रतिशत की नेगेटिव वृद्धि देखी गई। उसके बाद जुलाई, अगस्त और सितंबर के दूसरे तिमाही में इसमें माइनस में सात दशमलव तीन प्रतिशत ही हुई। हालाँकि तीसरी तिमाही यानी अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर के तीन महीनों में अब इसमें जीरो दशमलव चार प्रतिशत की पॉजिटिव ग्रोथ देखी गई है, जो काफी आशा का कारक है। और इसी आधार पर कहा जा रहा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था अब मंदी से बाहर निकलने जा रही है। हालाँकि राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा पूरे अर्थव्यवस्था के संपूर्ण वित्त वर्ष 2020-21 के संदर्भ में यह आंकड़ा दिया गया है कि पूरे वित्त वर्ष में जीडीपी में लगभग 8 प्रतिशत का संकुचन हो सकता है, जो पहले सात दशमलव सात प्रतिशत जाहिर किया गया था। मुख्य रूप से इसमें कृषि क्षेत्र में सकारात्मक वृद्धि हुई है, तीन दशमलव नौ प्रतिशत की पॉजिटिव ग्रोथ। इससे पहले कृषि में पिछली दो तिमाहियों में तीन दशमलव तीन और तीन प्रतिशत की वृद्धि हुई थी। अब जिस प्रकार से पॉजिटिव ग्रोथ हुई है, उसमें वित्त मंत्रालय ये आशा कर रहा है कि कोरोना वायरस के काल में जो हमने नकारात्मक समृद्धि देखी थी, अब वह एक सकारात्मक समृद्धि की ओर जाएगा और इससे जो वक्र बनेगा वह वी आकार का होगा और इसे ही वी आकार की रिकवरी कहा जाता है। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा पूर्ण वित्तीय वर्ष के संदर्भ में भी आंकड़े जाहिर किए गए हैं, जिसमें एनएसओ ने यह बताया है कि केवल दो क्षेत्र ही ऐसे हैं जहां पे हम सकारात्मक समृद्धि की आशा कर सकते हैं। इसमें कृषि क्षेत्र में हम तीन प्रतिशत की सकारात्मक समृद्धि की आशा करेंगे और बिजली, गैस, जल और अन्य उपयोगिता सेवाओं में एक दशमलव आठ प्रतिशत की सकारात्मक समृद्धि संभावित है। भारत की अर्थव्यवस्था में 50 प्रतिशत से अधिक योगदान देने वाले सेवा क्षेत्र में भी नकारात्मकता देखी जा रही है और मुख्य रूप से व्यापार, होटल, ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन क्षेत्र में सात दशमलव सात प्रतिशत की नेगेटिव ग्रोथ हुई है, जो काफी चिंता का विषय हो सकता है। हालांकि इसमें सकारात्मक तथ्य यह भी कहा जा सकता है कि पहले क्वार्टर और दूसरे क्वार्टर, क्वार्टर वन और क्वार्टर टू की तुलना में यह जो नेगेटिव ग्रोथ हुई है वह थोड़ी सी बेहतर है, जिसमें सेवा क्षेत्र में क्वार्टर वन में सैंतालीस दशमलव छह प्रतिशत की गिरावट आई थी और क्वार्टर टू में पंद्रह दशमलव तीन प्रतिशत की गिरावट आई थी। अब जिस प्रकार से हम धीरे-धीरे नेगेटिव से पॉजिटिव ग्रोथ की तरफ बढ़ रहे हैं, उससे ये आशा की जा सकती है कि आने वाले समय में अर्थव्यवस्था में और सकारात्मकता आएगी और इसके दृष्टिकोण से मुख्य रूप से विभिन्न आर्थिक विश्लेषक इस बात को भी ज़्यादा हाईलाइट कर रहे हैं कि किस प्रकार से अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने के लिए निजी खर्च को बढ़ाए जाने की आवश्यकता है और इसके लिए सरकारों को कार्य करना होगा। तो मुख्य रूप से इस तरीके के जो आंकड़े हैं वे अर्थव्यवस्था में किस प्रकार से कार्य किया जाए इसके दृष्टिकोण से काफी महत्व रखते हैं। अब हम बात कर लेते हैं पेज नंबर तेरह में दिए गए एक अन्य आलेख की, जिसका संबंध जीएस पेपर टू में आईआर से है। भारत श्रीलंका संबंधों के संदर्भ में श्रीलंका के विदेश मंत्रालय के सचिव का एक महत्वपूर्ण वक्तव्य आया है, जिसमें मुख्य रूप से श्रीलंका को भारत के समर्थन की आवश्यकता की बात कही गई है। जेनेवा में इस समय संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद यूएनएचआरसी की बैठक जारी है और यूएनएचआरसी द्वारा श्रीलंका पर 2009 में लिट्टे के काल में श्रीलंकाई तमिलों पर अत्याचार करने का आरोप लगाया गया।
यदि यूएनएचआरसी के इस प्रस्ताव को स्वीकृत कर लिया जाता है तो इससे श्रीलंका पर प्रतिबंध लग सकते हैं। यही कारण है कि श्रीलंका इसके संदर्भ में भारत से समर्थन हासिल करने की बात कर रहा है। अब जैसे कि पहले भी हमने चर्चा किया कि यह भारत के लिए काफी दुविधा का काल हो सकता है, क्योंकि यदि भारत श्रीलंका के पक्ष में समर्थन करता है तो वह तमिलों के विरुद्ध जाएगा और इस आधार पर तमिलनाडु की राजनीति इससे प्रभावित हो सकती है। दूसरी ओर यदि श्रीलंका के विपक्ष में अगर मत करता है तो इससे श्रीलंका के संबंध भी खराब हो सकते हैं। कुछ विशेषज्ञ कह रहे हैं कि भारत इसमें न पक्ष में दे न विपक्ष में दे, अपितु एब्सेंट हो जाए यानी अनुपस्थित रहे। हालांकि श्रीलंका के विदेश सचिव का कहना है कि इससे भी जो मत है वह पूर्ण रूप से स्पष्ट नहीं होगा और भारत श्रीलंका संबंधों में इससे अस्पष्टता ही आएगी। हाल के समय में भारत श्रीलंका से संबंधों को बेहतर करने की दिशा में काफी प्रयास कर रहा है। हालांकि भारत की तुलना में जिस प्रकार से हाल के समय में श्रीलंका और चीन के संबंध बेहतर हुए हैं, इसको संतुलित करने के लिए भारत द्वारा काफी सावधानी पूर्वक कार्य करना होगा और ये देखने वाली बात होगी कि यूएनएचआरसी में भारत किस प्रकार के मत को लेता है। अब हम बात कर लेते हैं कुछ प्रारंभिक परीक्षा से संबंधित प्रैक्टिस क्वेश्चंस की, और जैसा कि मैंने आपको बताया इन क्वेश्चंस की हम आपके साथ चर्चा करेंगे, लेकिन इसका उत्तर हम आपको नहीं बताएंगे। उत्तर आपको खुद से खोजना है और कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। कल इसका उत्तर आपको दिया जाएगा। पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारतीय कॉफी की निम्नलिखित किस्मों में से किसे भौगोलिक संकेतक ज्योग्राफिकल इंडिकेशन प्रदान किया गया है? Coorg arabica, Wayanad robusta coffee, Chikmagalur arabica coffee की अराकू वैली अरेबिका कॉफी। विकल्प हैं आपके समक्ष, केवल एक दो और तीन, केवल दो तीन और चार, केवल एक और चार, कि एक दो तीन और चार। तो इसके संदर्भ में आप सर्च कीजिएगा और इसका उत्तर पता कीजिए। आज इसके संदर्भ में द हिंदू में खबर आई है, जिसमें मुख्य रूप से कर्नाटक में जो जनवरी और फरवरी में जो वर्षा देखी गई है उससे कॉफी के उत्पादन में लगभग 30% की गिरावट हो सकती है, जो कॉफी उत्पादकों के लिए काफी चिंता का विषय है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। किसी देश का जुड़वा घाटा ट्विन डेफिसिट संदर्भित करता है एक ही समय पर पूंजी खाता घाटा और राजकोषीय घाटा, राजस्व घाटा और चालू खाता घाटा, प्राथमिक घाटा और चालू खाता घाटा एक साथ, एक ही समय पर चालू खाता घाटा और राजकोषीय घाटा। आज द हिंदू में खबर आई है जिसमें केंद्र सरकार के राजकोषीय घाटे के संदर्भ में यह अनुमान लगाया गया है कि वह लगभग बारह दशमलव तीन चार लाख करोड़ हो सकता है जनवरी के अंत तक, और इसके माध्यम से संपूर्ण वित्तीय वर्ष में यह नौ दशमलव पाँच प्रतिशत तक जा सकता है, यानी लगभग अठारह दशमलव चार आठ लाख करोड़ रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में चर्चा में रहा ई दाखिल पोर्टल क्या है? हाशिए पर स्थित समुदायों को कानूनी सहायता देने के लिए एक ई गवर्नेंस सेवा, राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग द्वारा शुरू किया गया एक उपभोक्ता शिकायत निवारण पोर्टल, एक वेब पोर्टल जो विशिष्ट पहचान संख्या वाले लोगों को भूमि रिकॉर्ड उपलब्ध कराता है, या फिर एक गवर्नमेंट टू बिजनेस पोर्टल जिसका उद्देश्य भारत में व्यापार सुगमता में सुधार करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। औद्योगिक श्रमिकों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यह सूचकांक सीपीआई सूचकांकों में सबसे पुराना है क्योंकि इसका प्रसार 1946 में प्रारंभ हुआ था। सीपीआई आईडब्ल्यू का आधार वर्ष 2001 है। यह श्रम ब्यूरो, जो श्रम और रोजगार मंत्रालय का एक संबद्ध कार्यालय है, के द्वारा संकलित और अनुरक्षित किया जाता है। उपर्युक्त कथन कथनों में से कौन सा से कथन सही है, हैं? केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और तीन की एक दो और तीन। अब लास्ट ईयर का एक क्वेश्चन देख लेते हैं यूपीएससी का। जैव ईंधन पर भारत की राष्ट्रीय नीति के अनुसार जैव ईंधन के उत्पादन के लिए निम्नलिखित में से किसे कच्चे माल के रूप में उपयोग किया जा सकता है? कसावा, गेहूं के टूटे हुए दाने, मूंगफली के दाने, चने की दाल, सड़े हुए आलू की चुकंदर। निम्नलिखित कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन करें। केवल एक दो पाँच और छः, केवल एक तीन चार और छः, केवल दो तीन चार और पाँच की एक दो तीन चार पाँच और छः। तो इसमें आप उत्तर सर्च कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अब मुख्य परीक्षा संबंधित कुछ प्रश्न देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, भारत में स्वतंत्रता के पश्चात विज्ञान आधारित नीतियों के विकास को आरेखित करें। साथ ही विश्व स्तर पर अनुसंधान और विकास क्षेत्र में एक अग्रणी खिलाड़ी के रूप में भारत की स्थापना के लिए चुनौतियों और अवसरों पर चर्चा करें। 250 शब्द 15 अंक। दूसरा प्रश्न है, ट्रंप पश्चात भारत यूएस संबंध हो सकता है कि अधिक ना बदलें, लेकिन चीन और अधिकार आदि मुद्दे हो सकते हैं, चर्चा करें। 250 शब्द 15 अंक। तो ये तो दोनों क्वेश्चन है, इसको लिखने के संदर्भ में हम आपको एक संरचना भी प्रदान कर रहे हैं। सबसे पहले तो इसमें आपको कुछ कीवर्ड्स और टेल वर्ड्स को समझने की आवश्यकता है। दोनों ही क्वेश्चंस में चर्चा करें पर बल है, साथ ही साथ पहले क्वेश्चन में आरेखित करें की बात कही गई है। यह जो शब्द है यह मुख्य रूप से एक ओर तो व्याख्या पर बल देता है, यानी आपसे जो पूछा गया है उसको आप व्याख्या करें। दूसरी तरफ चर्चा करें के तहत मुख्य रूप से अधिक से अधिक आयामों को उत्तर में शामिल किया जाता है, जिसमें जितने ज़्यादा आप उदाहरण देंगे, जितने ज़्यादा आप बिंदु लिखेंगे, उतना ही उत्तर आपका बेहतर होगा। जैसे कि पहला प्रश्न में आपको भूमिका में भारत में स्वतंत्रता के पश्चात विज्ञान आधारित नीतियों का परिचय देना होगा। फिर उसके बाद स्वतंत्रता के पश्चात विकसित हुई जो चारों नीतियां हैं, जो मुख्य रूप से उन्नीस सौ अट्ठावन, उन्नीस सौ तिरासी, दो हज़ार तीन, दो हज़ार तेरह में आई, उनको आप बताएंगे। और साथ ही साथ 2020 की जो साइंस टेक्नोलॉजी इनोवेशन पॉलिसी 2020 है, इसके बारे में भी आप विवरण प्रस्तुत करेंगे, जो इस उत्तर में महत्वपूर्ण होगा। साथ ही साथ प्रश्न के दूसरे भाग के रूप में विश्व स्तर पर भारत अनुसंधान और विकास के क्षेत्र में अग्रणी खिलाड़ी किस प्रकार से बन सकता है, इसमें चुनौतियों और अवसरों की हम बात करेंगे, जिसकी हमने चर्चा पहले ही की है एडिटोरियल में। और इसको लिखने के बाद आप एक उपयुक्त सकारात्मक निष्कर्ष प्रदान करेंगे जो आपके उत्तर को पूर्ण करे। दूसरे उत्तर के संदर्भ में आप भूमिका में डोनाल्ड ट्रंप के पश्चात भारत यूएस संबंधों का परिचय देंगे, जिसमें आप बता सकते हैं कि किस प्रकार से बहुत सारे कारक देखे जा रहे हैं, बहुत सारी सकारात्मकता देखी जा रही है। यह सहयोग किन किन बिंदुओं पर है, इसको आप चर्चा करेंगे, जिसमें आप जलवायु परिवर्तन की बात कर सकते हैं, एशिया पैसिफिक की बात कर सकते हैं, इंडो पैसिफिक क्षेत्र की बात कर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें आप विवादों और मत भिन्नता के प्रमुख बिंदुओं की भी चर्चा करेंगे, जिसमें मुख्य बल आप देंगे चीन पर और मानवाधिकारों के मुद्दे पर, और दूसरे मुद्दों को भी आप संक्षिप्त में बताएंगे। फिर उसके बाद आप एक उचित सकारात्मक निष्कर्ष देंगे जो आपके उत्तर को पूर्ण करे। तो इस प्रकार से BYJU'S Govt Exams Prep के आज के इस अंक के माध्यम से हमने द हिंदू के प्रमुख एडिटोरियल्स की आपके साथ चर्चा की। प्रारंभिक परीक्षा के प्रश्नों के संदर्भ में और मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्नों के संदर्भ में जो हमने नई पहल को प्रस्तुत किया है वह आपको कैसी लगी, इसके बारे में हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। साथ ही साथ यदि आपको हमारी पहल पसंद आती है तो अधिक से अधिक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। आज के अंक में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।